नमस्कार दोस्तों आप देख रहें Online Stuff YouTube चैनल और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे आप अपनी WordPress की वेबसाइट में PayU Payment Gateway को कैसे इंटेगरेट कर सकते हैं अब इनका Sign Up Procedure है वो बहुत ही आसन है, Mail ID से आप यहाँ पर Sign Up कर सकते हैं बाद में आपको अपनी Personal Details भरनी है, अपना Mobile Number डालना है, OTP से आपका Mobile Number Verify किया जाएगा उसके बाद में आपकी Website की Link यहाँ पर डालनी है, और सबसे Main चीज़ आपको यहाँ पर जो Documents लगने वाले है, वो है आपका Pan Card, Aadar Card और Bank Detail या फिर Bank Proof के तोर पर आपको Cancel Check की Copy या फिर Bank का Verification Later लगेगा Passbook जो है वो या पर Accepted नहीं है, तो Cancel Check या फिर Bank Verification Later आप या पर अपलोड कर सकते और Service Agreement जो रहेगा इसमें सिर्फ आपको Terms Condition Accept करके आपकी या पर Procedure Complete हो जाएगी और इन Documents की आपको जो है Scan Copy भी या पर अपलोड करनी पड़ेगी और एक और मेंचीज यह है कि आपकी वेबसाइट पर या पर About Us, Contact Us, Terms, Condition, Privacy Policy, Disclaimer और Refund Policy का पेज या पर आपकी वेबसाइट पर होना ही चाहिए उसके बाद में आप या पर Sign Up कर लिजे, एक बार आपका आकाउंट या पर Activate हो जाएगा तो कुछ इस तरीके से Dashboard आपके या पर खूल जाएगा इस Payment Gateway खा जब कभी भी आप First Time या पर Login करेंगे आपका आकाउंट एक्टिवेट हो जाने के बाद तो अब हमारी वेबसेट में या पर Payment Gateway इंटिगेट करने के लिए सबसे पहले आपको या पर उपर नैविगेशन बार में ये जो आइकॉन दिखाए दे रहे प्लग जैसा उसके उपर हमें क्लिक करना है और उसके बाद आपको या पर integration details ऐसा option आ जाएगा कुछ इस तरीके से तो ये वाला जो option दिखाए दे रहा है नैविगेशन बार में आपको राइट सेड में इस पर क्लिक कर लिजे उसके बाद integration details वाला जो आपको लिंक रहेगा उसके बाद कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा तोड़ा नीचे स्कूल डाउन करके या पर जो section है या प इस वाले section पे आपको ये जो प्रोसीड का लिंक दिखाए दे रहा है इस पर क्लिक कर लिजे उसके बाद इस plugins पेज में आपको जो है वो WooCommerce वाला प्लगीन हमें या पर डाउनलोड कर लेना है अपनी WordPress में payment gateway इंटिगेट करने के लिए तो जो भी latest version वाला प्लगीन रहेग तो अब ये प्लगीन डाउनलोड हो जाने के बाद हमें इसे WordPress में अपलोड करना है तो अपलोड करने के लिए आपको जाना है Add New Plugin section में और ये जो अपलोड प्लगीन का बटन है या से उस जी फाइल को चूज कर लिजे और Install Now के बटन पे क्लिक कर लिजे अब पहले मैंने प्लगीन इस्टॉल करके रखाए एक बार आपने प्लगीन इस्टॉल कर लिया तो आपको जाना है WooCommerce section में और उसके बाद ये जो settings का आपको option दिखा दे रहा है उस पे क्लिक कर लिजे अब उसके बाद WooCommerce setting page पे आने के बाद ये जो आपको payments का टैब दिखा दे रहा है इ या पे option add हो चुका है payment का तो इसे configure करने के लिए आपको ये जो manage का button दिखाए दे रहा है इस पे क्लिक कर लिजे और एक चीज दियान में रखेगा या से अगर ये option disabled रहेगा तो या से इसे enable कर लिजे इस तरीके से manage button पर क्लिक करने के बाद उस payment gateway का configure का page या पर open हो जाएगा आप हमें यहाँ पर सिर्फ जो है हमारा merchant की और salt की वो दो main चीजे हमें यहाँ पर डालनी है तो वो अब आपको कहा पर मिलेंगी वो हम देख लेते जो आपने same page यहाँ पर open किया था integration details वाला उसे में आपको सब सबसे उपर वो details यहाँ पर मिल जाएंगी मैं आपको फिर से एक बार दिखा देता हूँ आपको कहा पर क्लिक करना है तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हमें इस पेज में pay you money की जहाँ पर लिखा है मतलब हमारी merchant की और उसके टिक नीचे pay you money salt की यह दो की हमें यहाँ सिर्फ लगने वाली है तो आपको जाना है अपनी pay you money की dashboard में है और उसके बाद यह जो integration details पर आप क्लिक करेंगे तो इस page में यह जैसा कि आप देख सकते है सबसे ऊपर आपको यहाँ पर merchant की और उसके बाद में merchant salt की यह आपको मिल जाएंगे तो सबसे पहले merchant की यहाँ से copy कर लीजे और यहाँ पर जो option है pay you money की यहाँ पर उसे simply paste कर दीजिए सेम तरीके से उसके ठीक नीचे आपको जो pay you money salt की है यहाँ से merchant salt की copy करें और यहाँ पर वो paste कर दीजिए और वो paste कर देने के बाद एक और option जो नीचे है return page का उसका मतलब जग कभी भी user payment successful हो जाएगा उ तो कि इस page के उपर आप उसे redirect करना चाते है जैसे मैंने यहाँ पर my account लिखाया आपको इभी page यहाँ पर डाल सकते contact us home या फिर shop का page और वो settings आपने यहाँ डालने के बाद save changes बटन पर click कर लिजे और एक चीज़ ध्यान में रखियागा इस detail डालते वक्त आपको detail के उपर एक और option मिलेगा तो वहाँ से जो है वह आपको gateway mode में जो है production mode या से select करना है अगर आपकी website live है या तूरंता payment gateway या फिर payment यहाँ पे on करना चाहरे है तो यह production select करके रखिया और save setting पे click करके रखियेगा आप हम देखते हमरी website पे visit करके हमारा या पे payment gateway जो है वह लगा है या नहीं और सबसे खास बात इस payment gateway की यह है कि यह payment gateway आपसे per transaction सिर्फ 2% यहाँ पर transaction का tax यासे लेता है जैसे कि बाकी payment gateway फोर एक्जमपल रेजर पे हो गया या फिर इस्ता मोज हो गया वह payment gateway आपसे per transaction 3 to 3.5% का आपसे यहाँ से टैक्स लेते पर transaction का लेकिन यह जो है यह सिर्फ 2% लेता है आप मैंने यहाँ पर प्रोड़क्ट आड कर दिया है और जैसा कि आप देख सकता है हमारे यहाँ पर ऑप्शन हैड हो चुका है पे यू मनी का जैसे ही पे यू मनी सलेक करके user यहाँ पर डीटल रहेगा मौन्ट वो आटमेटिक आ जाएगा वू कमर्स से और यहाँ पर यूजर आसानी से क्रेडिट कार्ट से वालेट से यू पी आए से नेट बैंकिंग से आसानी से यहाँ से पेमेंट कर पाएगा तो इस तरीके से जो है आप सिंपली अपनी वर्ड करेगा और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए